हेलो एवरीवन, एक्सरसाइज 12.1 अब करते हैं क्वेश्चन नंबर 7, Simplify. तो देखिए यहाँ दो पार्ट हैं, तो यहाँ हमें Simplify करना है, ठीक है। तो देखिए पार्ट फर्स्ट देखते हैं पहले। अगर इसमें देखा जाए तो अगर कोई चीज़ ऊपर है कोई चीज़ नीचे, तो अगर कुछ कट सकता है तो पहले वो काट दो, ठीक है। सिंपलेस्ट तरीका तो यही होता है। जैसे 25 और 10 ये कट सकते हैं, 5 टू जा 10 और 5 5 जा 25, ठीक है। अब देखिए अब हम यहाँ पे आइडेंटिटी लगा देते हैं। देखो ये तो है 5, ये है 5, यहाँ पे यानी कि दोनों में बेस सेम है, इसकी कोई पावर नहीं तो पावर है यहाँ पे 1 छुपी हुई है, नीचे पावर है माइनस थ्री, फाइव की पावर माइनस थ्री। तो देखिए पहले यहीं से शुरुआत करते हैं। यहाँ पर बेस सेम है 5, तो हम क्या करेंगे, पावर को घटा देते हैं, इसकी पावर कुछ नहीं तो 1 मानेंगे, बेस सेम होती है तो माइनस करते हैं, तो 1 माइनस इसकी पावर कितनी है माइनस थ्री, ठीक है। तो डिवाइड में माइनस करते हैं तो माइनस लगा दिया और ये माइनस थ्री, तो क्या हो जाएगा अगली स्टेप में हम कर देंगे दोनों जुड़ जाएंगे, इंटू आगे देखते हैं। देखो ये भी टी है ये भी टी है, अपॉन में है यानी कि ये डिवाइड हो रहे हैं, डिवाइड में हमारी आइडेंटिटी क्या होती है, डिवाइड में हम सब्ट्रैक्ट करते हैं, तो माइनस फोर लिखा, माइनस किया, सब्ट्रैक्ट का साइन लगाया माइनस, अब ये माइनस एट ये पहले से ही माइनस में है तो ये हो जाएगा प्लस का, ठीक है। आप इसको डायरेक्ट भी कर सकते हैं, यहाँ भी आप डायरेक्ट कर सकते थे, ठीक है। अपॉन क्या बचता है देखिए, ये तो हमने ऊपर पहुंचा दिया, इसकी पावर तो ऊपर पहुंचा दी, तो नीचे यहाँ तो कुछ बचा नहीं, यहाँ बचा नीचे 2, ये वाला टी भी हमने ऊपर पहुंचा दिया यहाँ पे, टी की पावर हमारे ऊपर पहुंच गई, ठीक है, साइन चेंज होके। अब आगे करते हैं तो देखो क्या बचता है, 5 की पावर 1 माइनस माइनस दो बार है तो प्लस, तो 1 प्लस 3, तो 5 की पावर 1 प्लस 3 कितना हो जाएगा 4, 5 की पावर 4 इंटू टी की पावर कितना हो जाएगा, एक माइनस का एक प्लस का, तो घटा देंगे, 8 में से 4 जाएगा तो बचेंगे 4, ठीक है, प्लस का, क्योंकि 8 बढ़ा है तो 8 से पहले प्लस का तो प्लस का ही साइन यहाँ आएगा। अपॉन में क्या बचा, अपॉन में बचा 2, ठीक है। इसको हम Simplify कर देंगे, 5 की पावर 4 यानी 5 इंटू फाइव इंटू फाइव इंटू फाइव, पाँच को 4 बार आपस में मल्टीप्लाई करना है, 5 5 25, 25 5 125, 125 5 625 यानी 625। साथ में टी की पावर 4 है उसको भी लिख देते हैं टी की पावर 4, अपॉन में क्या बचा, अपॉन में बचा 2, ठीक है। तो यही इसका आंसर आ गया। तो पार्ट फर्स्ट हमारा कंप्लीट हो गया। पार्ट सेकंड देखते हैं। देखिए तो देखिए पार्ट सेकंड में भी हम कुछ बेस सेम बनाने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर बेस है 3, यहाँ पर देखिए 125 को हम बना लेंगे 5 की पावर 3, ठीक है। 125 क्या होता है, 5 इंटू फाइव इंटू फाइव, ठीक है। तो ये देखो करते हैं, देखिए करते हैं इसे, तो देखो 3 की पावर माइनस फाइव, इसको तो हम कुछ नहीं कर सकते, ऐसे रहने देते हैं। 10, 10 को हम तोड़ सकते हैं, देखिए 10 को हम लिख सकते हैं टू इंटू फाइव इस तरह से लिख सकते हैं। अब जो पावर थी वो इन दोनों के साथ लगा देते हैं, यानी टू की पावर माइनस फाइव और फाइव की पावर भी माइनस फाइव, क्योंकि हमारी आइडेंटिटी होती है अगर हमारे बेस अलग अलग हों, पावर सेम हो, तो हम इनको मल्टीप्लाई करके लिख सकते हैं, यानी टू फाइव या टेन, टेन की पावर माइनस फाइव। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है, जैसे हमने लिखा है। Into one twenty five, one twenty five को आप लिख सकते हैं फाइव की पावर थ्री, क्योंकि five into five into five ये होता है, अपॉन फाइव की पावर माइनस सेवन, इसको ऐसे रहने देते हैं, इंटू सिक्स की पावर माइनस फाइव। जैसे हमने टेन को तोड़ा टू इंटू फाइव और जो पावर है दोनों के साथ लगा दी, ऐसी सेम सिक्स को भी तोड़ सकते हैं, यानी टू की पावर हो जाएगी माइनस फाइव इंटू थ्री की पावर भी हो जाएगी माइनस फाइव। क्यों? क्योंकि सिक्स क्या होता है, टू थ्री या सिक्स होता है, और जो पावर थी दोनों के साथ हमने लगा दी, ठीक है। अब यहाँ आप देखिए कुछ चीज कट सकती है क्या, देखिए थ्री की पावर माइनस फाइव, यहाँ भी देखिए थ्री की पावर माइनस फाइव, तो ये कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। और देखते हैं टू की पावर माइनस फाइव, यहाँ भी टू की पावर माइनस फाइव, ये भी कैंसिल आउट हो गया। और कुछ बचा, देखिए नीचे तो फाइव का ही बेस बचा, ऊपर भी फाइव का ही बेस, नीचे भी फाइव का ही बेस, ठीक है। तो अब लिख देते हैं, पहले इनको लिख देते हैं, बेस सेम है फाइव फाइव, तो इनकी पावर को जोड़ के लिख देते हैं, यानी फाइव की पावर माइनस फाइव और प्लस का थ्री। नीचे क्या बचा है, नीचे बचा सिर्फ फाइव की पावर माइनस सेवन, ठीक है। इसको आगे क्या लिखेंगे अब देखिए, फाइव की power minus five plus three, एक माइनस का एक प्लस का, तो घटा देंगे, पांच में से तीन घटा देंगे, बचेंगे कितने, दो, यानी फाइव की पावर बची टू, और साइन किसका आएगा, माइनस का, क्योंकि फाइव बड़ा है तो फाइव से पहले माइनस का साइन है, माइनस आ गया। अपॉन में फाइव की पावर कितनी, माइनस सेवन, ठीक है, जो था नीचे। अब देखिए यहाँ पर देखिए बेस सेम है, अब देखिए डिवाइड में है तो हम क्या लिखेंगे, डिवाइड में तो पावर माइनस हो जाती है, यानी कि फाइव की पावर माइनस टू और माइनस करेंगे, और ये पहले से माइनस सेवन है तो ये माइनस और ये माइनस, तो क्या हो जाएगा, प्लस का सेवन। आंसर कितना आ जाएगा, फाइव की पावर फाइव, ठीक है। सात में से दो घटा दें क्योंकि सात बड़ा है तो सात से पहले प्लस का है, प्लस का साइन आ जाएगा, ठीक है। तो फाइव की पावर फाइव हमारा आंसर आ गई, ये हमारा एक्सपोनेंशियल फॉर्म में। अगर इसको आप और लिखना चाहो तो फाइव को आप पांच बार आप मल्टीप्लाई करेंगे ना, five into five into five into five into five, तो ये आ जाएगा थ्री वन टू फाइव, ठीक है। तो आप इन दोनों में से कोई सा आंसर लिखेंगे, both will be the correct answer, okay. तो क्वेश्चन नंबर सेवन हमारा कंप्लीट हो गया। आई होप कि आपको इस समझ में आया होगा। Okay, thank you.